दियर फ्रेंट्स वेलकम टू दादी मा की बगिया फ्रेंट्स आज आपको एक अद्बूत जानकारी देंगे हमारे जो पानी की टंकी थी वो बीस से फट गई थे तो मैंने इसमें कचड़ा डालना सुरू कर दिया अब बने रहना देखना मैं इसमें कैसे और क्या करती हूं फ्री में सब्जी उगाऊंगी कोई मिट्टी नहीं है कोई इसमें मैंने खाद नहीं वरी है केवल नीचे कचड़ा भरा हुगा यह देखिए यह सारा कचड़ा है यह देखिए किचन बेस्ट के लाचिल के बगहरे स अब भरा हुगा है और कुछ नहीं है इसमें और आप वीडियो में बने रहनाओ दिखाएंगे मैं आपको कि किस तरह से हम इसमें सब्जी उगाते हैं तो ना तो मैंने कोई इसके लिए खरीदा ना मैंने इसमें कोई खाद मार्केट से लेके डाली कुछ नहीं किया और दे तो आप बने रहे हैं और अब हम इसमें डाल रहे हैं यह देखिए मिटी उपर से हलकी एक इंच मिटी कि यह देखिए हलकी सी एक इंच मिटी के बल डाल रहे हैं ज्यादा नहीं क्योंकि छट पे बजन बढाना अच्छा नहीं होता इसलिए मैं मिटी का प्रियोग बहुत कम करती हूं 10 परसेंट बस डालती हूं और इसमें अब मैं क्या डालूंगी वो भी आपको दिखाऊंगी या बने रहना आप देखिए मैं इसमें डाल नहीं है बेस्ट बेस्ट ही कंपोज का रह गोल और पानी जिससे पहले ही नमी किये दे रहे हैं इसमें तो अब मैंने इसमें डाल दिया पानी और यह वही कचड़े की टंकी है जिसमें मैंने कचड़ा भरना शुरू किया था और देखिए अब मैं इसमें पानी डाल कर सीड डालूंगी वह भी दिखाऊंगी और इसके बाद सीड को ढख दूंगी पानी मैं इसलिए पहले डाले दे रही हूं कि अगर सीड डालने के बाद डाला तो हलकी मिटी मैंने एक इंच डाली है तो सीड इदर उदर बह जाएगा यह नीचे किचन बेस्ट के कचड़े में म हम बनी रहे हैं और सीड हमारा अच्छे से ग्रो हो जाए तो चलिए अभी हम पानी डाल के इसमें छोड़ाए और इसके बाद हम सीड डाल रहें और फिर आप को दिखाएंगे अब ये देखिए मेथी इसको मैंने अंकुरित कर लिया ये अंकुर दिख रहे आपको ये देखिए अंकुरित कर लिया वैसे तुम वैसे ही डाल देती नहीं मेथी लेकिन अभी सर्दी ज़्यादा पड़ रही है तो सीड अंकुरित बहुत लेट होता है इसलिए मैंने पहले बाइल अंकृत कर लिया अब हम इसको देखिए इसी किचन बेस्ट के ड्रम में इस तरह से फैलाए दे रही हूं छिटका के डाल रही हूं यह मैंने इसमें सारे में डाल दिया अब देखिए इसको अम्मिती से डिखे दे रहे हैं सारे बीज को और ज्यादा नहीं डालने से यह अंकृत इसके खराब नहीं जाए और इतना हलका भी नहीं ड डालूंगी किसे उपर आजाएए और चुटिया खाले ऑच लेक्टे आपके सामने इसको हम पूरा धानी से ढख रहे हैं अब मैंने यह मेथी पो डग दिया और अब इसकी हम आपको एक हफ्ते बाद अपडेट दूंगी तो देखिए अब हमने बोक है इसको हम इस तरह से किसी बोरी से या अदना आपके पास बोरी हो तो सूखी घास हो कुछ भी हो इसको ढख दो क्योंकि सर्दी है पाला पड़ता है और यह भीज खराब हो जाएगा तो इसको तीन-चार दिन के लिए ढख दो जब ग्रो हो जाए बीज फिर हटा देना इसको बस यह आपको बताना था और पानी डाले को मुझे जरूर नहीं पड़ी क्योंकि मैंने पहले ही पानी डाल दिया था तो अब नमी से और उपर से यह बोरी की ढखी है इससे साइध सीट जल्दी निकले आए वस यह आपको बताना था और दिखा करें कमेंट्स जरूर लिख देना तब तक के लिए मुझे आग्या दीजिए धन्वाद